Good morning friends, Aru legal academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन होने वाला है, उसका पेपर आने वाला है कुछ समय बाद, तो उसको किस प्रकार से क्लियर करेंगे, उसके ज़रूरी टिप्स आपको बताऊंगा, इंपॉर्टेंट टिप्स कि आप जो आपके पास समय बचा है, जो स्टूडेंट ठीक से तैयारी नहीं कर पाए, अब वो किस ट्रिक को अपनाकर अपने ए, जो एग्ज़ाम है AIBE का, उसको किस प्रकार से क्लियर करेंगे। तो फ्रेंड्स, उसके लिए जो उसमें क्वेश्चन आते हैं वो 19 सब्जेक्ट होते हैं, जिसमें कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जिनमें दो दो चार चार नंबर के आते हैं, लेकिन कुछ सब्जेक्ट ऐसे छः सब्जेक्ट होते हैं जैसे constitutional law, family law, IPC और सीआरपीसी जैसे ऐसे सब्जेक्ट होते हैं जिनमें ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, यदि आप क्लियर करना चाहते हैं, अब अब आपने तैयारी नहीं कर पाए हैं, इसी साल आपने लॉ किया है और एग्ज़ाम आ गया है, फॉर्म आपने फिल कर दिया, तो उसके लिए कुछ टिप्स दूंगा, आप ज़रूर क्लियर कर पाएंगे अपना जो भी ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन 17 का है। तो आप फॉलो करेंगे ये ट्रिक तो आप बिल्कुल क्लियर कर लेंगे। तो इसके लिए आपको करना ये होगा, जो छः सब्जेक्ट हैं इनमें प्रॉपर अपनी तैयारी, जो समय बचा है इसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा समय इन जो छः सब्जेक्ट हैं जिनसे ज़्यादा नंबर आएंगे इस पे अपना फोकस कीजिए। और जैसे इनमें आप फोकस कर लेते हैं, जब एग्ज़ाम आपका आएगा तो उसमें इन्हीं में जो आप पढ़ के जाएंगे, क्योंकि आप ज़्यादा फोकस इन्हीं में किए होंगे, तो जो भी क्वेश्चन आपके आएंगे आपको याद रहेगा ये। तो आप ये क्वेश्चन जो जैसे आईपीसी के हैं, फैमिली लॉ है, कॉन्स्टिट्यूशनल है, सीआरपीसी है, इनमें जो क्वेश्चन आएंगे इसमें आप प्रॉपर तरीके से करेंगे तो आप कर लेंगे। और क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है, सारे अटेम्प्ट आपको करना है, लेकिन पहले फोकस इन्हीं में रखना है। जो मैंने बताया, जैसे जो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है, फैमिली लॉ है, आईपीसी है, इनमें पूरा फोकस रखना है, इनमें अच्छे तरीके से आपको ये जो क्वेश्चन आएंगे करना है, क्योंकि आप इनमें ज़्यादा जो समय बचा है इसी में फोकस अपना छः सब्जेक्ट पर रखिए। और जो बाकी के हैं उनमें क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है, उनको भी कर देना है आपको लास्ट में जैसे समय बचता है, क्योंकि कोई भी फ्रेंड्स नेगेटिव मार्किंग नहीं है कि आपके नंबर कटने का कोई उसमें चांस नहीं है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है कि आपके क्वेश्चन जो आप गलत अटेम्प्ट कर देंगे तो आपके क्वेश्चन में नंबर आपके कट जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। पहले जो आप इन पे आप फोकस करेंगे, इनसे जो आपको समय बचेगा उसके बाद बाकी सब्जेक्ट में आप आंसर करेंगे। तो इस ट्रिक से आप करेंगे तो बिल्कुल डेफिनेटली आपका जो ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन का 17 का जो एग्ज़ाम है आप क्लियर कर लेंगे, कोई भी घबराने वाली बात नहीं है। इस तरीके से आप करिए और बिल्कुल आप एग्ज़ाम को क्लियर कर पाएंगे। तो इसी फॉर्मेट में अपनी तैयारी रखिए, जो भी आपका समय बचा हुआ है इसी फॉर्मेट में अपनी तैयारी को रखिए। ज़्यादा जो सब्जेक्ट है 19 पूरे उनमें फोकस मत कीजिए, क्योंकि अभी आपने पूरी तैयारी तो की नहीं है, अब समय भी नहीं बचा कि आप सारे सब्जेक्ट पे फोकस कर पाएँ। तो जो इसमें जो में मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है जिनमें ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, अभी आप उनकी तैयारी सिर्फ कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि अभी आप उनको ज़्यादा पढ़ पाएंगे, क्योंकि सब्जेक्ट कम रहेंगे तो ज़्यादा आपको समय मिलेगा।
जब समय ज़्यादा मिलेगा तो आप उनमें फोकस अच्छे से कर पाएंगे। तो उसमें जब समय कम है तो सब्जेक्ट भी कम आपको करना पड़ेगा। आप उस पर इम्पोर्टेंट जो हैं उन पर फोकस कीजिए और जब आप पढ़ के जाएंगे, जैसे क्वेश्चन आपके सामने आएगा तो आपको ध्यान आ जाएगा कि मैंने हाँ ये क्वेश्चन पढ़ा था आईपीसी में, या कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में, या फैमिली लॉ में, तो वो क्वेश्चन आप अटेम्प्ट आसानी से कर पाएंगे। तो इस ट्रिक, ट्रिक को फ्रेंड्स आप अपना कर देख लीजिए और आपका डेफिनेटली एग्ज़ाम आपका AIBE 17 जो बैठने जा रहे हैं निकल जाएगा, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। और इसी तरीके से आपको करना है। तो फ्रेंड्स जो वीडियो को देख रहे हैं, जो वीडियो पर नए हैं, उनसे रिक्वेस्ट करूंगा आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जो मैं वीडियो बनाता हूं इसके नोटिफिकेशन आपको तुरंत यानी जल्दी प्राप्त हो, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो भी आपके जैसे फ्रेंड्स AIBE exam देना चाहते हैं वो इस ट्रिक को देख पाएँ, आप उनको जो भी आपके फ्रेंड्स हैं लॉ बैकग्राउंड से हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ जो जानकारी दी है आपको ज़रूर पसंद आएगी और आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice time, stay connected, thank you.